Terminator movie की जब भी बात आती है तो हम सभी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं, क्योंकि टर्मिनेटर मूवी सभी की फेवरेट मूवी रही है हमेशा से। इसकी फर्स्ट पार्ट रिलीज की गई थी नाइनटीन एटी फोर में और इनकी डिफरेंट कॉन्सेप्ट ऑफ स्टोरी और इनके एक्शन बहुत ज़्यादा डिफरेंट लगे थे लोगों को और लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद भी किया था। उसके बाद टर्मिनेटर के बहुत सारे पार्ट आए हैं और सभी के सभी पार्ट बहुत ज़्यादा हिट भी रहे हैं। लेकिन टू थाउजेंड फिफ्टीन में जो टर्मिनेटर की पार्ट आई थी वो लोगों को ज़्यादा पसंद आई नहीं थी, या फिर कह सकते हैं कि terminator टू थाउजेंड फिफ्टीन में जो रिलीज हुई थी लोगों का मनोरंजन ठीक तरह से कर नहीं पाई थी। ठीक उसी तरह टू थाउजेंड नाइनटीन में फिर से टर्मिनेटर को रिलीज की गई है terminator dark fate. Movie की अगर हम बात करें तो मूवी की कॉन्सेप्ट स्टोरी एकदम ही डिफरेंट है और ये आपको ले जाती है फिर से एक बार नाइनटीन एटी फोर के मूवी में, जहां से फ्लैशबैक होते होते आपके सामने ये मूवी प्रेजेंट होती है। मूवी की story line one of the best है और ये मूवी आपको थोड़ी बहुत जैसे फीलिंग भी देगी। terminator dark fate हर एक टर्मिनेटर की तरह आपको नहीं लगेगी, क्योंकि इसमें थोड़ी बहुत चेंजेस किए गए हैं और थोड़ी बहुत स्टोरी लाइन भी डिफरेंट बनाई गई है। इस मूवी को आप जब देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आप टर्मिनेटर तो एंजॉय कर रहे हैं, साथ ही साथ कोई इमोशनल मूवी भी एंजॉय कर रहे हैं। मूवी में इमोशन भी भरा गया है, प्लस इसकी एंडिंग आपको रुलाने वाली भी है। तो चलिए जानते हैं डिटेल में terminator dark fate two thousand nineteen movie के बारे में। मूवी एक्चुअली एक्शन प्रूफ है और टर्मिनेटर की सीरीज है। इस मूवी में सारा कॉनेल और टर्मिनेटर के कैरेक्टर में आर्नोल्ड भी नजर आने वाले हैं। साथ ही साथ एक फ्यूचर साइबॉर्ग भी नजर आने वाली है जो कि एक ह्यूमन गर्ल को बचाने वाली है। मूवी में क्या लास्ट तक लिक्विड टर्मिनेटर से ये सभी या फिर कह सकते हैं ये तीनों उस लड़की को बचा पाते हैं या फिर नहीं बचा पाते हैं। लेकिन मूवी की स्टोरी बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग तब हो जाती है जब बीच बीच में फ्यूचर साइबॉर्ग लड़की की फ्लैशबैक को दिखाया जाता है। मूवी की स्टोरी वहीं पे बहुत ज्यादा इंटरेस्ट क्रिएट करती है। प्लस जब आर्नोल्ड के मिस्ट्री को सॉल्व किया जाता है तो मूवी आपको बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी। मूवी की स्टोरी लाइन एकदम ही डिफरेंट है और मूवी एक्शन से भरी पड़ी है और अगर आप कुछ डिफरेंट देखना चाहते हैं तो आपके लिए एकदम बेस्ट मूवी है। तो चलिए बात करते हैं थोड़ा बहुत इस मूवी के बारे में जो कि मूवी से रिलेटेड होती है। जैसे फॉर एग्जांपल कि ये मूवी आपको बोर करने वाली है या नहीं। तो दोस्तों ये मूवी आपको बिल्कुल भी बोर नहीं करेगी और इसके एक्शन आपको बिल्कुल डिफरेंट लगेंगे। इवन लास्ट में आपको ये मूवी बहुत ज्यादा टची भी लगेगी। और terminator dark fate की सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि ये आपको हर एक टर्मिनेटर जैसी नहीं लगेगी। इसमें थोड़ी बहुत चेंजेस किए गए हैं और वो चेंजेस आपको बहुत ज्यादा अच्छे लगेंगे, प्लस एक्सेप्टेबल चेंजेस किए गए हैं इस मूवी में।
मूवी की स्टोरी भी बेस्ट है और इसके एक्शन भी बेस्ट है। terminator dark fate में जो विलन नजर आएंगे वो हो सकता है कि आपको थोड़ी बहुत टर्मिनेटर टू की याद दिला दे, क्योंकि इन दोनों की पावर और इन दोनों की टर्मिनेटर एक्टिविटी सिमिलर लगेंगे, लेकिन इन दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है और इन दोनों के एक्टिंग में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो फ्रेंड्स, अगर मैं इस मूवी को रेटिंग देना चाहूँ तो मैं इसे दूंगा फाइव में थ्री स्टार, क्योंकि मुझे मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी। और अगर आप इस मूवी को सोच रहे हैं कि देखने जाएं या ना जाएं तो आप इसे ज़रूर देखें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का movie review अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक का बटन जरूर दबाएं और कमेंट हमसे जरूर शेयर करें। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नए रिव्यू के साथ। खुश रहिए, हेल्दी रहिए। Good bye.